जो वीडियो है यह है पांस्ट एड़ेस्टमेंट की जिसमें इससे पहले हमने जो वीडियो बनाया था उसमें हमने कोश्चन नंबर 58 बनाया हुआ था जिसे आपने देखा भी होगा और अगर आपने हमारी चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फोरण कर लिए और लेद 58 कोश्चन नंबर बना चुका हूँ और उसकी वीडियो आप देख चुके होंगे और वीडियो जो देखा होगा वो था कोश्चन नंबर 58 का 58 के बाद हमने उसके जैसा एक थोड़ा सा डिफरेंड था 63 भी बनाया था और 63 के बाद जो थोड़ा सा और अलग कोश्चन है वो चल जाएगा कोश्चन कौन सा है इसमें क्या होता है मीता और उसा दो प्रकार के पार्टनर हैं उनका टूश टूथरी का रेसो है और उसके बाद मीता की कैप्टल उसकी कैप्टल एक अपरेल 2015-16 का इसमें दिया हुआ है एक लाग चालिस जार रूपए एक लाग बीस जार रूपए और मीता ने और उसा ने एक जनवरी 2015-16 में ही इन्होंने 16 को ड्रोइंग किया हुआ है तो जनवरी फरवरी मार्च 3 महिने का इंटरेस्ट 6% परेनम के हिसाब से इनका छूट गया है और मीता और उसा को इंटरे एड़ेस्टमेंट हम करेंगे यह सब छोड़ दिया है और प्रोफिट एंट लोस को टू इस टू थरी के रेसों में इन लोगों ने बांट लिया है तो आइए शुरू करते हैं इनका एड़ेस्टमेंट तयार करेंगे कोश्चन हमने आपको सुना दिया है आप इसको अगर आपको लगता है कि यह लिखना काफी बोरियत है और आप इसमें अच्छा नहीं महसूस कर रहे हैं आपको याद नहीं आ रहा है तो आप यहां सिंपल वरकिंग नोट लिख सकते हैं ऐसा नहीं है कि यह लंबा चोड़ा स्टेटमेंट आप लिखेंगे तब ही आपको नहीं बन रहा है तो आप इसको छोटे स्टेटमेंट बे दे सकते हैं इसमें दो तो पार्टनर हो गए मीता और उसा और एक हमने बना लिया है फार्मका भी हिसाब किताब इसमें यह फार्मका काम करेगा और यहां पर मीता और उसा इनके डेबिट में क्या होना चाहिए क्रेडिट में क्या होना चाहिए यह देखना इसमें बहुत जरूरी है इस प्रकार से इसमें profit and loss का balance नहीं दिया हुआ है इसलिए घवरानी यदूरत नहीं है profit नहीं दिया है तो क्यों नहीं दिया है जो दिया है उसी से adjustment बना लेते हैं सबसे पहले नंबर 140,000 रुपए का 6% interest मीता का 1,20,000 रुपए पर 6% interest उसा का इनको credit करेंगे क्योंकि इन्होंने अपना-पना interest लेना छोड़ दिया था interest on capital इनका 1,40,000 पर 6% से 8,400 और इनका 1,40,000 से 6% से 7,200 रुपए और फर्म में ये चीज हमारे लिए नुक्सान नहीं फर्म के लिए नुक्सान होगा क्योंकि partner के तो फायदा है अगर हम partner है तो हमें फायदा होगा लेकिन फर्म के लिए नुक्सान होगा और यहां पर commission में छोट गया है interest on drawing पे छोट गया है interest on drawing interest on drawing मीता और उसा ने अपने interest on drawing के charge किया वो 6% charge किया है और इनके interest on drawing का जो rate है वो 6% के बाद time भी दिया हुआ है तीन महिने का होगा क्योंकि January एक कोई नों नों drawing किया है तो January, February और March तीन महिने का interest on drawing इनका charge होगा तो यहाँ पर दिखा देते हैं किस तरह से तीन महिने का interest on drawing charge होगा 32,000 इनका drawing है 6% इनका rate है 3 month 3 upon 12 कर लेंगे और 3 month का interest नका charge हो जाएगा इसका आप काट पीट करेंगे यानि काटेंगे तो 480 आएगा अगर आप काटना चाहते हैं तो देखिए 0 से 0 कट गया 6, 2 जा 12 हो गया 2 से हमने इसको काटा 160 1, 16, 2, 3 4, 80 यानि 480 रुपे प्राप्त हो गए इसी तरीके से हम दूसरे पार्टी का भी काट लेंगे यानि कि उसा का भी तो 480 रुपे इनके लिए तो नुकसान होगा और इनका 360 रुपे का आएगा 24,000 रुपे का लेकिन फर्मे 840 रुपे जो किन दोनों का टोटल है वो क्रेडिट हो जाएगा इसके बाद सैलरी भी बाकी रह गई है ओ कमीशन है सायथ कमीशन कमीशन ही है कि नहीं हाँ कमीशन है मीता को कमीशन छोड़ गया है तो मीता को हम कमीशन देंगे 8,000 रुपेज का नुकसान बैट रहा है फर्मे 15,600 आरा 8,000 दोनों बिलाके 23,600 रुपेज डेबिट का बैलन्स है क्रेड में 840 रुपेज है तो डेबिट में से क्रेडिट को अगर हम घटाते हैं तो हमें कितन रुपेज का फर्मे की तरब से नुकसान उठाना पड़ेगा इनकी वजह से 23,600 माइनस 840 तो यह आता है 22,760 का इनको लोस होगा और यहाँ पर लिख्या जाएगा प्रोफिट एंड लोस एकाउंट ब्रेकेट में लिख्ये लोस च्योंकि फर्म का लोस इनको ही तो माता जाएगा इनके एकाउंट में 2 और 3 के रेशों में डेबिट हो जाएगा क्योंकि इसमें प्रोफिट पहले से दिया नहीं है तो इसलिए इनका जो डिफरेंट होगा वही लोस या प्रोफिट काउंट होगा तो 22,760 रूपे को हम इनके एकाउंट में 2 अपॉन 5 9,104 इनके एकाउंट में आता है मीता के और इनके एकाउंट में आएगा 3 अपॉन 5 कर लेंगे 22,760 इन्टू 3 अपॉन 5 इस प्रकार से इनके एकाउंट में आता है 13,656 रूपे 13,656 इनके खाते में हम डेबिट कर देंगे 13,656 इस प्रकार से फर्म का प्रोफेट पड़ चुका है अब दीख लिते हैं टोटल आखिर आज़स्टमेंट एकाउंट में कितना रुपए का इनका गपला होता है और इधर इस साइड में क्रेट का है और डेविट का जो है ये है 9,584 का और इनका है क्रेडिट का 7,200 और इधर का है 14,016 रुपीज का और इस तरफ फर्म तो दोनों तरफ एक्वल हो चुका है फर्म का तो कुछ नहीं होना है अब इनका अज़स्टमेंट चेक कर लेते हैं अज़स्टमेंट कितना रुपए का है यहां पर लिखेंगे अज़स्टेड एमाउंट adjusted amount कितने रुपए का आएगा जो कि day media credit हो सकता है firm का तो program निल हो गया है firm का program निल हो गया है तो firm के लिए छोड़ दीजिए अब बात करते हैं 16,400-9,584 6,816 रुपए इनका credit side में जादा है credit side जादा है तो यहाँ पर हम credit लिखेंगे यानि इनके account में 3 रुपए और credit होना चाहिए और इनके यहाँ पर वही रकम इसमें से इसको घटाएंगे 6,816 रुपए डेबिट होना चाहिए और यह है उसा इनका capital account को जो balance है capital इनका fix नहीं दिया हुआ है इसलिए इनके खाते में जो पैसा transfer होगा capital account के द्वारा adjusted entry पास की जाएगी यहाँ पर लिखेंगे adjusted journal यानि journal entry जो adjusted होगी वो होगी उसा 6,816 रुपए डेबिट यानि यहाँ लिखेंगे उसा ज capital account डेबिट 6,816 रुपए टू मीता आज capital account मीता के capital account में 6,816 रुपए credit हो जाएंगे इस परकार से इनके account में यह रकम जो छोट गई थी अब adjust हो जाएगी being amount of interest and commission adjusted जो जो भी चीज़े हमने adjust की है उनका हमने journal तयार कर दिया आपने देखा किस तरह से हमने इसका journal rectify किया है journal entry के द्वारा और किस तरीके से यह entry हमने solve की है और यह problem आपके सामने समाप्त हो गई तो इसमें अगर आपने अच्छी तरह समझा है आपको वीडियो अच्छा लगा है तो हमारी चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए तापको जिससे आपको latest update continue मिलती रहे तो मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए आपने वीडियो अंतक देखा इसके लिए बहुत धन्यवाद आपकी समझ माया होगा ऐसे मुझे उम्मीद हो रही है कि आपको समझ में जरूर आया होगा तो अगर आपको समझ माया है और आपको अच्छा लगा है तो लाइक भी कर दीजिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में